जी बिल्कुल इस फिल्म में बहुत जादा देसी रोमांस होगा और आपको बहुत जादा रियलिस्टिक लव देखने मिलेगा जैसे हम फिल्मों में कई बार रोमांक्टिसाइज करते हैं चीजों को बहुत वास्ट दिखाते हैं बट इस फिल्म में आपको सही में एक कपल जो की बहुत ही रिस्पॉंसिबिलिटी के तेहत बंधा हुआ है और बहुत जादा जिम्मेदारियां हैं गरीबी से जूज रहा है उसके बाद भी जब दो लोगों में प्यार रहता है तो वो रियालिटी में कैसे रहते हैं वो आप कोशिश कर रहे हैं मैं और खिसारी जी कि हम बहुत अच्छे से जो किरदार लिखे गाए हैं उनको निभाएं जब भाध शूट करें तब तो देख बहुत अच्छा हो रए है बहुत अच्छा हो रहा है बाकी तो लास्ट फाइनल वर्डिक्ट तो आप ही करें गे वैश को कि मैंने पिछले कई दुनों में जितनी फिल्में की हैं उन से बहुत ही अलग और बहुत ही जादा ग्राउंड लेवल से जूड़ी हुई फिल्म है आशिकी और ओडियंस को देखकर बहुत मजाएगा मैं पहले निरहुआ जी के साथ आपकी जोड़ी है अब सोचल मेडिया पर यूटूब पर देखा जा रहा है कि को आश्की को लेके काफी जादा मीन्स वाइरल के जा रहे हैं अच्छा जोड़ी नहीं मतलब क्या मीम्स हमको दिखाना इंटर्व्यू के बाद हमीम्स अच्छा आपको लेके इंटर्व कई सारी चीज क्या जा रहा है कि अब आव निरहुआ के साथ आमर पाली दुवे नहीं बल्कि खेसाडी के साथ जोड़ी नजर आने बादेगा मैं तो बता रही हूं यह जितने हीरों है ना जितने सब के साथ काम करूंगी मैं सब के साथ मेरी जोड़ी नजर आगी तो बी प्रपेर्ट मैं हर किसी के साथ काम करूंगी दिनेश जी के साथ काम करूंगी किसारी जी के साथ काम करूंगी पहन जी के साथ काम करूंगी जित किसी भी लड़की को किसी भी हीरो को किसी भी हैरो Вас την को कि और इसके और उसके आप्वजेट काम करने की वज़े से जर्ज नहीं करना चाहिए हमारा जॉब है यह कि हम काम करेंगे अगर मैंने लगा तर पाचीस फिल्मेह तो नेश और वह बहुत शिद्दत से करना चाहिए और हम सब अक्टर बहुत कोशिश कर रहे हैं कि हम अच्छे से काम करें और हमारी इंडस्ट्री को एक नए मुकाम पर लेकर जाएं तो मैं हमारे सभी के दर्शकों से यही निवेदन करूँगी कि हमको किसके साथ कौन काम कर रहा है किसने कौन सी फिल्म की किसने कौन सी फिल्म छोड़ी किसने किस हीरो के साथ कौन क्या कर रहा है वो सब छोड़के बस हमारे काम को देखिए हमारी फिल्मों को देखिए आप ल आप कुछ खराब हमारे लिए लिखते हैं कभी कोई खराब कमेंट करते हमारा बहुत देल तूटता है बहुत आत्म विश्वास तूटता है तो प्लीज ऐसा मत करिया हम पर अपना प्यार और आशरवाद बनाई रखे जैसे आपने हमेशा बनाया आप योपे से हैं और इंदने योपे में शूटिंग काफी हो रही है, स्रीयम योगी जी का सहयोग में रहा है, क्या कहना चाहिए निस पाष? मैं उत्तर प्रदेश के साथ साथ गोरकपुर से हूँ, तो मैं तो डबल प्रफुलित हूँ, मैं डबल खुश हूँ मैं, क्योंकि मैं अपने आख से देख रही हूँ मेरे राज्य में डेवलप्मेंट होते हुए, मैं यहां पर बच्पन से आती रही हूँ, जब स्कूल के व देख रही हूँ, तो मतलब मुझे हर एक देड महीने में नया उत्तर प्रदेश दिखता है, इतना डेवलप्मेंट हो रहा है हमारे राज्य में, और इसके लिए मैं हमारे माननिय मुख्य मंत्री जी को तहे दिल से थैंक्यू बोलना चाहती हूँ, कि इतना जादा आप उत आप उत्तर प्रदेश से हैं, बिहार से भी अबिसली, लेकिन जितने उत्तर प्रदेश के आपिस्टों को मैं जानती हूँ, इस समय पे एक भी आपिस्ट ऐसा नहीं है, जो घर पर बैठा है, क्योंकि उत्तर प्रदेश के गवर्मेंट सबसीडी दे रही है लोगों को, यह यहां पर फिल्म बनाने के लिए, जो भी प्रद्यूसर यहां फिल्म बनाने आ रहे हैं, वो लोकल आटिस्ट ढून रहे हैं, और इस वज़े से यहां के लोगों को बहुत काम मिल रहा है, सिर्फ आर्टिस्ट ही नहीं, टेकनिशिंस, बाकी जो टीम है शूटिंग की, खान खाना खरीदने से लेके, होटेल में स्टे से लेके, हर चीज में उस जगह के लोगों को रोजगार मिल रहा है, और इससे बड़ी बात कोई नहीं हो सकती, कि हमारी फिल्मों से और यहां की सबसीडी से किसी के घर में दो रोटी जा और उसके बच्चों की दुआएं लगे, तो मुझे लगता है कि हमारे प्रडूसर्स को जो यहां के फिल्म बना रहे हैं, और हमारी गवर्मेंट को यहां पे सबसीडी दे रही है, उन सब को बहुत सारी दुआएं लग रही होगी, और उन दुआओं से ही हमारा फिल्म सिटी बहुत जल्दी बहुत अच्छा बन ज जाइटेड क्योंकि कि सारी जी बहुत अच्छे अच्छे आक्टर हैं और उससे भी जादा बहुत अच्छे हुमन बींग है, मेरे बहुत अच्छे दोस्त है पहले से ही और उनके साथ जब मैं फिल्म करूंगी तो मुझे पता है 30 में 30 दिन के शेडियूल में मैं हस्ते हस् पर और प्लस फिल्म की कहानी इतनी अच्छी है इतना जादा परफॉर्मेंस वाला रोल है उसके लिए तो मैं हमेशा लालची रहती हूं कि मुझे कोई ऐसा रोल मिले जिसमें मुझे परफॉर्म करने के लिए बहुत सारी चीजे हो तो वो किरदार है इस पिल्म में जो की बहुत ही परफॉर्मेंस बेस्ट है तो मैं बहुत जादा एक्साइटेड हूँ आशिकी के लिए पराग पातिल जी के साथ काम करने के लिए प्रदीप शर्मा जी के साथ काम करने के लिए और खिसारी लाल यादर जी के साथ काम करने के लिए और हम लोग बहुत महनत से इस पिल्म की शूटिंग कर रहे हैं बहुत खुशी से इस फिल्म की शूटिंग कर रहे हैं तो जब हमारी यहीं पर यह उमीद करती हूँ कि जब हमारी-मेहनत में मोई जादा समय दिया था लुग को मैं बहुत जादा समय दिया था लुक को पराग पाठिल जी ने और मैंने और हमारी डिजाइनर विद्या जी ने बहुत जादा समय दिया था लुक पर बहुत जादा काम किया था हम लोगों ने और यह कैरेक्टर एक बहुत ही गरीब लड़की का और पिछडी जाती से आई कॉस्ट्यूम बनाया है and I'm sure audience को एक अलग फ्लेवर देखने मिलेगा कॉस्ट्यूम्स और कारेक्टरिस्टिक्स के थूप इस फिल्म में मैडम दो गाने केसाडी जी के साथ उसके बाद आसकी तो आसकी कितना पर्मार है सबसे पहले तो जो दोनों गाने हैं उन दोनों गानों को audience ने इतना प्यार दिया इतना प्यार दिया तो मुझे यह कहा जा सकता है कि 60% उस प्यार पे और 40% हमारी इस फिल्म की कहानी और मेरी और किसारी जी की के मिस्ट्री पेड्रस्ट है और मुझे लगता है कि जितना प्यार लोगों ने वो दो गानों को दिया था उससे हजारो गुना जादा प्यार इस फिल्म को देंगे क्योंकि इस फिल्म में हम दोनों की जोडी के अलावा कहानी इतनी अच्छी है कि ओडियन्स जरूर बार-बार देखना जाहेंगे फिल्म की बात करेंगे तो फिल्म में जो आफका जाता है the bell icon on the YouTube app and never miss another update